हेलो दियर स्टूजेंट्स वेलकम तो और चैनल मेडिको नर्सिंग क्लासेश तोड़ेश वी अप्लोड किये जा रहे हैं और वो सारे वे लेक्टर वीडियो आपको आपकी जो नर्सिंग ओविसे रेक्जामिनेशन की जो प्रिपरेशन उसमें हेल्प कर रहे हैं तो आज का विडियो जो है वह अपना हाइपो के लेमीय की ऊपर एक जो हमारा ड़िजेंक है हाइभ है आज से हम जो एलेक्ट्र लग्ड बेलेंस और हिंबलेंस हो रहे हैं इसके बारे में डिसकस करेंगे अब तक की क्लासों के अंदर हमने डिसकस किया था fluid overload, fluid क्या होता है, compartments होते हैं, कैसे fluid की shifting होती है, edema क्या होता है, कैसे third space में shift हो रहा है, hypervolumia क्या है, hypovolumia क्या है, fluid volume access हो गया, fluid volume deficit हो गया, ये सारी चीज़े अब तद हमें, देखी, साथ के साथ हमने ये देखा, हमारे YouTube चैनल की क्लासों के अंदर ये देखा, कि इन सारी conditions के अंदर management कैसे करना है, ठीक है, तो आईए, आज की क्लास शुरू करते हैं, आज का हमारा जो topic है, hypokalemia, आज से हमारी जो lecture वीडियो की जो class हैं, वो हो चुकी हैं, हमसे start हो जाएंगी, किस topic पर electrolyte imbalance के उपर, ठीक है, तो आज की class का हमारा topic है, hypokalemia, तो hypokalemia की बात करते हैं, ठीक है student, तो hypokalemia की अगर बात करें, तो hypokalemia की एक ऐसी condition है, hypokalemia की है, एक ऐसी condition है, जिसके अंदर क्या होता है, 3.5 to 5 millie equivalent per liter, यह potassium का normal level होता है, ठीक है, और एक एस hypokalemia, एक ऐसी condition है, जिस condition के अंदर क्या होता है, जो potassium है, उसका level 3.5 से कम हो जाता है, ठीक है, एक ऐसी condition है, जिसके अंदर क्या होता है, जो potassium का level हो decrease हो जाता है, कम हो जाता है, कितने से 3.5 milli equivalent per liter से अगर potassium का level कम है तो वो condition क्या कहलाती है hypokalemia कहलाती है ठीक है next point यह कहता है कि hypokalemia एक life treating condition है ठीक है risk of life risk of life of patient ठीक है risk of life of patient मतलब कि hypokalemia की condition है hypokalemia एक एसी condition है जिस condition के अंदर हो सकता है कि patient अगर आप management timely management नहीं किया जाए तो उस condition के अंदर हो सकता है कि patient की यह वो life है वो जा सकती है patient की death हो सकती हूँ कि आप सब देखते हैं कि हमारी body की normal physiological functioning के लिए हमें potassium और sodium सबसे ज़्यादा required होते हैं सब यह जानते हैं ठीक है अब सबने पढ़ रखा है अपने nursing courses के अंदर कि potassium है वो major role play करता है हमारी body की जो normal functioning है normal physiology उसको commenting करने के लिए तो जब भी potassium की कमी होगी तो life बोडी-potassium loss total body-potassium loss कि पूरी body से potassium का loss होगा वो कौन-कौन से causes होगे देखिए total body-potassium loss अब total body-potassium loss अगर हो रहा है तो वो कौन-कौन सी conditions है तो first one है increase aldosterone hormone secretion increase aldosterone hormone secretion मान लीजिए aldosterone hormone का अगर secretion बढ़ जाता है ठीक है तो इसमें क्या होगा देखिएगा sodium and water का तो यह क्या कर रहा है renal tubes में क्या कर रहा है reabsorption रीजोप्शन कर रहा है लेकिन ध्यान रखने की important बात यह है कि यह यह 7 कि साथ यह aldosterone hormone यह 7 कि साथ क्या रहा है k प्लस का increase excreation potassium के excreation को यह क्या कर रहा है इन्क्रीज कर जादा से ज़्यादा अल्डिस्टरोन का लेवल अगर बड़ेगा तो बोड़े के अंदर सोडियम और वाटर का लेवल तो इन्क्रीज हो जाएगा और क्या होगा पोटेसियम का लेवल वो क्या कर देता है इंक्रीज गर देता है टो इस कंडिशन पर्टिशन क्या होगा इंक्रीज हो जाएगो तो क्या हो जाएगा हाइपो केलेमिय होने के chances arise हो जाते हैं तो ये है एक cause है जो elderosterone की increase होने की वज़े से आपको देखने को मिल सकते हैं ठीक है I hope मेरे दोरा प्रवेड गिया जारा है एक मिल आपको समझ में आ रहा होगा अगर किसी कोई सी भी point में कोई doubt है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में दुबारा पूछ सकते हैं मैं definitely उसका answer करूँगा next one है next one है हमारा vomiting and diarrhea vomiting and diarrhea vomiting और diarrhea के अंदर आप देखो कि तो फिर जब इनके अंदर क्या होता है major electrolytes loss होते है major electrolytes का loss होता है ठीक है तो major electrolytes loss है तो इसमें इसमें क्या होता है hypokalemia की condition हमाली जो potassium है वो ज्यादा बोड़ी से vomiting के दो रान बहुत ज्यादा निकल रहा है ठीक है diarrhea के साथ आपकी जो electrolytes हो रहे है fluid loss हो रहे है तो उस condition के अंदर वो साथ है कि आपको hypokalemia आपके patient के अंदर hypokalemia की condition हो रहाई तो हो सकती है next one है अपना wound drainage especially gastrointestinal wound especially gastrointestinal wound इसमें देखेगा wound drainage के अंदर आप देखेगा students अगर हम normal physiology की बात करें body की normal physiology की बात करें तो normally क्या होता है cell के अंदर cell के inside में क्या होता है potassium K plus inside में ज़्यादा होता है ठीक है बाहर क्या होता है और यह प्लस होता है ठीक है जी यह एक normal body की physiological condition है ठीक है अब हम बात करते है wound की wound का drainage कर रहें wound के drainage में आप देखोगे की क्या हुआ wound बना कैसे ठीक है चाहिए किसी भी ट्रॉमा की बज़े से आपको चोट लगी चोट लगी तो क्या होगा tissue है वो टूट दी आपकी जो cells थी वो क्या होगी breakdown होगी अब cell breakdown होगी तो जो अंदर का जो potassium था वो कहा आ गया बाहर extracellular fluid के अंदर बाहर आ गया अब आप बार बार इसको water के साथ यहां आप आप क्या पर रहे हो इसको पानी के साथ आप इसको पानी के साथ क्या कर रहे हो वाश कर रहे हो इरिगेट कर रहे हो ठीक है बार बार इस tissue के ऊपर आप बार बार पानी डाल कर गे इतको continuous ले आप इरिगेट कर रहे हो इरिगेट कर रहे हो तो जो टूटी नी केलेमिया ठीक है ये कोज़ करतेगा आपको हाइप केलेमिया तो यह एक इंपोर्टेंट पर रिजसें है इसका नेक्स लाइच आम बात करते हैं स्टुदेंट्स प्रोलॉंग नेजल गेस्टिक ट्यूब नेजोगेस्टिक ट्यूब सक्षनिंग प्रोलॉंग नेजोगेस्टिक ट्यूब सक्षनिंग प्रोलॉंग नेजोगेस्टिक ट्यूब सक्षनिंग प्रोलॉंग नेजोगेस्टिक ट्यूब सक्षनिंग प्रोलॉंग नेजोगेस्ट तो आपने स्ट्शन कर दिया उसको बोडी से बाहर निकाल दिया तो अब बोडी के पास पॉटेसियम को एब्जॉर्ब मनलब एब्जॉर्ब परने के लिए पॉटेसियम वहाँ पर आवेलेबल नहीं है और इस कंडिशन के अंदर क्या हुगा आपको आए पो के लिम्या की कं सकती है ठीक है एकसेसिक यूज ठीक है पॉटेसियम प्रोलोंगड यूज उजओ निज्यूज नेजोगेस्टिक ट्यूज सक्षनिग ध्यान रखना जब यह बहुत बाहर गिश्न आता है ठीक है एक पेशेंट है इंपोर्टन गिश्न है ठीक है फ्णुरेंट प्लीज को द्धान में रखेगा इसको न रखेएगा ज़का प्रोलंग्ड नेजोगेस्टिक ट्यूब शक्शं़रमिया उस कंडिशन के अंदर आप देखिएगा कि स्टमक के अंदर के उन इंकरीज होती और यह एक इम्पोटेंट पॉइंट है जिसको note केजिएगा, highlight गीजिएगा, इसको mark करके रखेगा, इस पर बहुत बार nursing officer recruitment examinations के अंदर इसमें बहुत बार question पूछे जाते हैं, ठीक है, next one है, excessive use of diuretics, excessive use of diuretics, corticosteroids and albuterol, ठीक है, तो excessive use of diuretics, corticosteroids and albuterol, ठीक है, इसमें रेखेगा, ठीक है, diuretics और excessive use of diuretics, albuterol और corticosteroids, ठीक है, तो बात करते हैं, diuretics की, हम बात करते हैं, diuretics की, तो diuretics की बात करें, अब आप diuretics के अगर बात करोगे, तो diuretics की बात करोगे, तो diuretics क्या करते हैं, increase urine output, urine output साथ के साथ यह क्या करती है reabsorption of decrease then reabsorption of sodium and potassium from कहां से renal tubules से from the renal tubules from the renal tubules यह renal tubules से क्या करती है क्या कर रही है reabsorption को क्या कर दीती है कम कर देती है, ठीक है students, यहाँ पर आपको देखने की जरुवती है कि diuretics यह कर रही है, urine output बढ़ा रही है, अब urine output बढ़ रहा है, ठीक है, urine output कैसे बढ़ेगा, urine output कैसे बढ़ेगा, यह क्या फिरेंगी, absorption of, absorption of water and electrolytes is decreased, urine output बढ़ाने का यह की तरीका है, जो absorption हो था, water का और electrolytes का जो absorption हो था, उसको decrease कर दो urine output, automatically increase हो जाए गरिनल के अंदर, ठीक है, तो diuretics का काम है, urine output को increase करना, तो यह क्या करेंगी, urine output को कैसे बढ़ाएंगी, यह urine output को बढ़ाएंगी ऐसे, absorption of water और electrolytes को यह क्या कर देंगी, decrease कर देंगी, ठीक है, अब यह decrease करेंगी, तो उस condition के अंदर क्या होगी, excessive potassium का loss होगा, body से और potassium का loss होगा, तो hypokalemia की condition हो क्या हो सकती है, arise हो सकती है, ठीक है, और जो diuretics है, वो क्या करती है, sodium और potassium को, यह absorption को भी stop कर देती है, जिस वुज़े से भी potassium होगा, वो काफी ज़्यादा X create होता है, यूरीन के साथ, और hypokalemia की condition हो, वो arise हो सकती है, next one है, max step न, corticosteroids, ठीक है, corticosteroids के बारे में बताता हूँ, ठीक है, corticosteroids, पहला ही आगया, दूसरा आ रहा है, corticosteroids, तो corticosteroids के बात करें, तो corticosteroids जब आप देते हो गशेशन तो आपका patient, अगर prolonged corticosteroids therapy पे तो उसमुजा उता है, mineralocorticoid होते है, mineralocorticoids, अब जब आपकी corticosteroids हैं, वो क्या करेंगे, mineralocorticoid को जैसे भी action करेंगे, gluocorticoid को जैसे भी action करेंगे, क्या करते हैं यह भी sodium and water के reabsorption को क्या करते हैं तो बढ़ा देते हैं क्या करते हैं अर यह sodium और water के reabsorption को इंख्रीयस करते हैं ठीक है next one अपना third one point है third one जो medicine हो वो कौन से medicine है third one medicine अपनी albutyrol albutyrol medicine अब वो albutyrol medicine है one second and rating problem आ सकती है albutyrol अब जो albutyrol medicine है ये क्या करती है ये जैसे जब भी action करने के लिए cell के पास जाती है ठीक है जैसे ये क्या करेगी cell के पास जाती है तो ये क्या करती है cause influx of cause influx of potassium into the cell into the cells ये क्या करती है cell के जो potassium cell के बाहर था हमने ये कहा कि intensely of cell के अंदर है ठीक है मां लिया सब cell के अंदर potassium है लेकिन क्या है सेल के बाहर भी तो potetium है एक्स्टासरललर कंपाट्मेंट में इलेक्रोलाइट वेलेंट करने के लिए potetium है ठीक है तो अब देखिए एक्स्टासरललर कंपाट्मेंट के अंदर है जैसे ही आप albutyrol होगे albutyrol के एक respiratory medicine है ठीक है albutyrol के एक respiratory medicine जैसे आप albutyrol दोगे patient को जैसे आप patient को albutyrol दोगे तो patient आप जैसे यह इसका meaning ECC का मतलब है एक्ट्रा सेलिलार कमपार्टमेंट के अदर आप students देख सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि potassium का level क्या हो जाएगा कम हो जाएगा वांपर hyokalemia की condition arise हो जाती है तो hyokalemia की condition arise हो जाएगी extra cellular fluid के अंदर क्या हो जाएगा hyokalemia नेक्स हम देखते हैं कि यह सारा कुछ हमने देख लिया है कि डायोरेटिक्स कैसे इंपेक्ट कर रही है ठीक है है हाइपोकलेमिया को कोटिको स्टिरोड कैसे इंपेक्ट कर रहा है वो हमने देख लिए उसका एक्जेक्ट रीजन ठीक है और अल्बिट्रोल कैसे इंपेक्ट क कर रही है normally albitrol क्या करती है albitrol जब भी cell के अंदर action के लिए जाएगी तो यह क्या करती है मतलब in directly short हम कह सकते हैं कि albitrol क्या करती है potassium का intracellular influxation बढ़ा देती है influx बढ़ा देती है potassium वो intracellular compartment के अंदर चला जाता है from the extracellular compartment और जिस वज़े से क्या होता है extra cellular compartment के अंदर potassium की कमी हो जाती है और वो कमी क्या कहलाती है hypokalemia कहलाती है ठीक है तो यह सारा कुछ हमने अब तक ही देख लिया next हम देखते एक्सेशिव डाइपोरोसिस ज्यादा हो रहा है तो उस condition के अंदर पेशेंट के अंदर है उस individual के अंदर क्या हो सकता है hypokalemia हो सकता है next one है kidney disease imparing the reabsorption of potassium कोई भी ऐसी kidney की डिजीज की ऐसी कोई डिजीज ऐसे कि ना chronic kidney disease हो सकती है acute kidney disease हो सकती है acute tubular necrosis हो सकता है ठीक है कोई भी renal disorder कोई भी degenerative renal disorder से इसके वज़े से क्या हो सकता है हो सकता है कि renal debuels के अंदर k plus का absorption ना हो वहाँ पर क्या हो can you k plus का absorption decrease हो जाए absorption हो नहीं होगा तो उस condition के अंदर क्या होगा वहाँ पर potassium की deficiency होना लाजमी है ठीक है I hope आप लोगों को मेरे दुवारा प्रवाइड गीजारे content आपको समझ में आ रहे होंगे अगर कि इसी भी student को किसी भी rational में किसी भी point पर कोई भी doubt है था आप comment section में अपना doubt हो चोड़ सकते हैं वह definitely उसका answer करूंगा नेक्स हम देखते हैं हमारा तो second one course है पहला हमारा course था कि total body से potassium loss कैसे हो रहे है ठीक है total body से potassium loss कर रहे हैं total body potassium loss अब हम देख रहे हैं हमारा जो next course है वह हमारा inadequate potassium intake ठीक है अब मान दीजिए आप अपने dietary sources के अंदर diet के अंदर ठीक है आप अपने dietary sources के अंदर यहां जो भी आप में खा रहे हो काना खाते हो पानी पी रहे हो जो कुछ भी कर रहे हो उस solutions के अंदर यहां उसमें जो भी food particles है आपकी liquid diet है solid diet होगी जो भी diet हो उस diet के अंदर है पोटेशियम से पोटेशियम में वो deficit रहेगा ठीक है मान लीजिए कुछ ऐसे रिस हो ऐसे sources आप ऐसे dietary sources के यूज ही नहीं कर रहे हो जिन dietary sources के अंदर पोटेशियम वो enough amount के अंदर होता है ठीक है तो वो सकता है कि आप अपने dietary sources के तुरू क्या कर रहे हो पोटेशियम का इंटेगर वो कम कर रहे हो ठीक है diet lack of potassium ठीक है अगर मान लीजिए आप ऐसे diet ले रहे हो जिसके अंदर पोटेशियम नहीं है तो उस condition के अंदर क्या हो सकता है हाइपो केलेमिया होने के पूरे पूरे चांसे रहे है second one movement second कहता है कि movement of potassium from the extracellular to the intracellular compartment ठीक है extracellular compartment to intracellular compartment यहाँ पर albitrol तो आपके भी पढ़ा है albitrol वो भी क्या है एक immediate यही action कारता है albitrol क्या करती है potassium को extracellular से intracellular compartment के अंदर transfer कर देती है जिस वज़े से extracellular fluid के अंदर क्या हो जाता है potassium की deficiency हो जाती है ठीक है तो हमेशा ध्यान रखना है जब भी कोई patient albitrol है albitrol के एक respiratory medicine है albitrol की therapy के उपर है albitrol medicine वो ले रहा है ठीक है तो उस condition के अंदर हमें क्या करना है उस patient के अंदर हमें potassium के level को क्या करना है regular interval के उपर monitor करना है क्योंकि albitrol है वो क्या कर सकती है hypokalinia cause कर सकती है next हमारा यह cause है कि movement of potassium from the extracellular to the intracellular इस पर फस्ट वान है hyperinsulinism मान दीजे किसी भी region की वज़े से अगर हमारी body के अंदर insulin उसका secretion से बढ़ जाता है ठीक है increase insulin कि इनसुलिन तो इंसुलीन क्या करेगा, इंसुलीन क्या करेगा, वहाँ पर एक्षन करेगा, एक्षन क्या होगा, इंसुलीन क्या होगा, इंसुलीन क्या करेगा, इंसुलीन क्या करेगा, इंसुलीन के साथ, इंसुलीन क्या करेगा, बाइंड करेगा, जिस किसको बाइंड करेगा, बाइं को बाइंड कर लेता है गुलकोज और पोटेशियम को यह क्या कर लेता है बाइंड कर लेता है और जब यह गुलकोज और पोटेशियम को बाइंड कर लेगा तो क्या होगा यह क्या कर देगा cause influx of influx of potassium into the extracellular to extracellular to intracellular extracellular to intracellular ठीक है, extracellular to intracellular compartment के अंदर क्या कर देता है, insulin क्या कर देता है potassium को transfer कर देता है, मान लिए हमारे body के अंदर किसी भी region की वदे से insulin का है, जो segregation है, वो increased हो गया, ठीक है hyperinsulinism की condition है, जिसके अंदर क्या होता है, insulin का segregation है, insulin का जो blood level है वो बढ़ जाता है, तो उस condition के अंदर क्या होगा, जो भी plasma के अंदर potassium है जो blood के अंदर जो भी potassium है, उस potassium को insulin क्या करेगा, cell के intracellular compartment के अंदर base देगा, और intracellular compartment में जाने के बाद क्या होगा, वहाँ पे extracellular compartment के अंदर potassium की क्या हो जाएगी deficiency arise हो जाती है ठीक है, next one है alkalosis, तो alkalosis के अंदर जिसके अंदर क्या हो जाता है, base हो increase हो जाता है, alkalosis के एक ऐसी condition है, जिसके अंदर क्या हो जाता है base हो increase हो जाता है alkalosis detail के जाद पढ़ाएगे, next unit यही start करेंगे, अपन acid base balance की, ठीक है, तो यहाँ पे हम just briefly हम देखते है कि alkalosis alkalosis होता है, तो alkalosis के अंदर क्या होता है जो pH होती है body की, ठीक है वो क्या हो जाती है, more than 7 ठीक है, more than 7 7 से जादा हो जाती है ठीक है, वो क्या हो जाती है, more than 7 more than 7 हो जाती है, तो वो क्या कहलाता है alkaline कहलाता है alkaline हो जाता है, ठीक है अब इसे alkaline को treat करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें H प्लस आयन की concentration को हमें क्या करना पड़ेगा increase करना पड़ेगा concentration increase करना है हमें H प्लस आयन की concentration को क्या करना पड़ेगा increase करना पड़ेगा अब H प्लस आयन की concentration increase कब होगी देखिए गए students जब जब, ठीक है जैसे ही ये Mon Leegens cell बनाते हैं एक सेल किनल अंदर क्या है Nucleus अदर क्या हो गया है यहां पर गाललाइंट्था के उंदर क्या ख अपtocks यह अब्र हम यहां निल ख हो गया एक्ट्रस्या्योस कंपर्पाटमेंट मतलब ऑल्कलोसिस के कंडिशन वह वो डवलप हो गयी अब यहाँ पर क्या होगा। anyway सेल के अंदर जाएगा ठीक है। cell के अंदर जाएगा तो cell के अंदर जाने से यह जो हमारा k plus था वो चला गया है cell के अंदर cell जैसे ही k plus मालब potassium cell के intra-cellular compartment में जाएगा वहाँ से h plus iron क्या होंगे release होंगे h plus iron क्या होंगे release h plus iron क्या होंगे release होंगे cell से h plus iron से वो release होंगे और cell से H plus iron release होंगे तो क्या होगा? Extra cellular compartment के अंदर H plus iron आने लग गए है H plus iron हमें चीज़िए क्यों चीज़िए क्योंकि हमें alkalosis को neutralize करने है हमें alkalosis को क्या करना है? neutralize करना है alkalosis को neutralize करने के लिए क्या होगा? body compensate करेगी compensate करके क्या होगा? potassium हो वो cell के अंदर चला जाएगा और cell के अंदर जाने से क्या होगा? cell के अंदर जाएगा? साथ की साथ क्या होगा? जो H plus iron है जो H plus iron है वो आजाएंगे cell के extra cellular compartment के अंदर extra cellular compartment पे alkalosis की condition थी H plus iron आएगे तो इसका मतलए बहाँ पे acid base हो बेलेंस होगा लेकिन यहाँ पे एक ड्रोब एक हुआ क्या हुआ? जो भी हमारा extra cellular compartment का जो potassium था वो सारा का सारा cell के अंदर चला गए है वो सारा का सारा cell के अंदर influx हो चुका है तो cell के extra cellular compartment के अंदर वापस क्या राइज हो गई? कंडिशन हाइपोकेलिमिया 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 की कंडिशन वो क्या हो गई? अराइज हो गई है तो यह इसका reason है ठीक है? I hope आप लोगों को मेरे दुबार प्रवाइड की जारी lecture वीडियो समाझ में आ रहे होंगे किसी भी student को कोई भी डाउट है प्लीज आप कमेंट सेक्षन में जरूर पूछिए मैं definitely उसका अंसर करूगा next one अपना dilution of serum potassium dilution of serum potassium का मतलब यहां पर रहा है इस्टुडिन इस dilution of serum potassium जो मीनिंग है वो यह निकल रहा है आपर कि मान लीजिया आपका एक्सेलल कंपार्टमेंट के अंदर ही इंट्रसेलल कंपार्टमेंट के इंदर बैलेंस मेंटेन था पोटेशियम का लेकिन आपने क्या किया water intoxication कर दिया water intoxication का मतलब है कि patient के अंदर patient के body के अंदर जो fluid levels का level increase हो गया ठीक है तो dilution of serum potassium का मतलब है कि water intoxication अगर body के अंदर fluid का level बढ़ जाएगा तो क्या हो जाएगा हमारा जो extracellular compartment का जो potassium है ठीक है जो potassium हो वो क्या हो जाएगा dilute हो जाएगा ठीक है वो dilute हो जाएगा dilute हो जाएगा solution हो जाएगा hypotonic solution हो आराई हो जाता है ठीक है और hypotonic में क्या हो गया hypotonic का मतलब हो गया कि इसके अंदर solute की concentration हो क्या है कम है तो potassium का level कम हो जाएगा hyper dilution की वज़े से ठीक है next one है आई-वी थेरेपी और potassium आवाण डीजे आप कोई आई-वी थे वाटर potassium आई नहीं तो potassium की क्या हो जाएगी कम हो जाती है ठीक है तो यह सारे causes थे next time देखते हैं assessment next time देखते हैं assessment की potassium की जब body के अंदर कमी होगी तो उस condition के अंदर हमें कौन-कौन से sign and symptoms देखने को मिलेंगे details के साथ देखते हैं दीरे-दीरे है potassium, sodium, calcium यह सारे के सारी important points है क्योंकि इनको इनको रीड़ाउट करना पड़ेगा इनको समझना पड़ेगा इनको याद करना पड़ेगा ताकि अधने उस अधने आपने sodium, potassium औ के अधने तो वह सारे question आपने सही हो सके हमारी वह सारी question चाहिए हो सके हमारे वह सारे question सही हो सके negative marking हो हमारी जो preparation हो सब्सक्राइब इसलिए इनको ध्यान से पड़िएगा assessment वह और भी की ज्यादा क्यारिफुली होकर यह रही पढ़ेगा तो अस्थिसमेंट की बात करें केस हो अस्यान कि स्धीज़ का बढ़े है अपन इंडरा Vet DNA hypnot मेंट इसचाइबियां नング इसटम हमारेश फस्त वन आतर Первना irregular pulse हो सकती है orthostatic hypotension orthostatic hypotension को मतलब जब भी patient upright supine position से upright position में आएगा तो उसका blood pressure हो वो क्या हो जाएगा decrease हो जाता है तो वो condition क्या कहलाती है आपकी orthostatic hypotension मैंने पर कल भी बताया था मैंने आज भी बता रहा हूं कि potassium वो potassium potential के लिए sodium potassium channel के लिए बहुत जरूरी होता है ठीक है तो हमारी body के अंदर जो भी muscles हैं उनकी functioning के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी जो electrolytes हो अपने sodium और potassium है तो जैसे ही मान लीजिए potassium की कमी होगी तो साथी दे sign and symptoms हमें देखने को मिलेंगे heart के उपर क्या देखने को मिलेगा हमें देखने को मिलेगा वहाँ पर हमें देखने को मिल सकते हैं तो डिसरादिमिया की जो condition हो और आइज होगी hypokalemia की अंदर होने के चांस है इस है हर्ट की जो हर्ट की जो इदम है उसके अंदर disturbance आने शुरू हो जाते हैं next time देखते है respiratory system के अंदर कौन-कौन से चेंज़े जाएंगे तो first one जो चेंज़े जाएंगे वो आ रहे हैं अपना shallow respiration का मतलब potassium की कमी होगी तो क्या होगी वोडी के अंदर जो वीकनेस आएगी वीकनेस आने की वज़े से क्या होगा जो बहुत ही दीरे दीरे साफ लेने की कोशिश करेगा skeletal muscle सा उनके अंदर वीकनेस आना शुरू हो जाती है डिफिसेंसी की वज़े से और जो breathing sound है वो भी gradually दीरे दीरे जाकर गे diminished होना शुरू हो जाते हैं अगर बहुत ज़्यादा हाइपर लेवल के उपर यानि की बहुत ज़्यादा डिफिसेंसी होगी है potassium की और body composite नहीं कर पा रही है तो उस condition के अंदर जो breathing sound आप वो भी दीरे दीरे disappear होना शुरू हो जाते हैं ठीक है next one अपना neuromuscular system neuromuscular system को जब हमें examine करेंगे in case of hypokalemia तो वहाँ पर हमें मिलेगी देखने को anxiety हो सकती है पेशिंट को ठीक है lethargic weakness है तो patient को definitely है कि lethargic बहुत जादा कमजोरी है वो मैसूस होगी confusion होगा पेशिंट को leg cramps ठीक है condition है जब या पोटेशिंट को साथ की साथ magnesium आपको याद वह बने अप्सी रोसीन की medicine के अंदर पढ़ा था ठीक है deep tendon hyperreflex है तो यह सारे magnesium MGSO4 के अंदर भी हम क्या परते है deep tendon reflex को क्या करते है monitor करते है ठीक है वो disappear होने लग जाता है किसमें MGSO4 के अंदर ठीक है लेकिन यहाँ पर क्या है hyperreflex ठीक है deep tendon reflex है वो क्या हो जाएगा hyper उसका reflex हो क्या होना शुरू हो जाता है है इस वज़े से वहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है तो हमें अगर monitor कर रहे है hyper reflex है अगर ठीक हो रहा है तो इक हम लेव पोड़ेश्यम का लेवल हो क्या हो रहा है पोड़ेश्यम है उसका muscular activity के अंदर important role है जहाँ-जहां muscles का role है वहाँ-वहाँ-पोड़ेश्यम की कमी है कमी होने के वज़े से muscular role था यह जो muscles की movements ते वो कम हो रहे है ठीक है bowel sound है वो कम हो जाएंगे यहाँ भी muscular movements है पेरलाइटिक इलियस तो पेरलाइटिक इलियस क्या है अपसेंट ओ टोटली अपसेंट ओ बावल साँंड ठीक है पेरलाइटिक इलियस को जो सकता है motility intestine की जो motility है वो कम हो जाएगी अब motility कम हो गई तो वहां पे नोजिया और vomiting क्योंकि जो खाओगे वह सारा का सारा एक ही जगह रुका हुआ रहेगा तो वहां पे नोजिया गर्षक का चेक करना परता है कर झाज है auf theonton डेट अर्षए और सवाल मेडे मेरा ये होगा आप लोगों से कि या तो गरतос को कहा से किस लेवल पर है जाता है तो उसका आंसर यह है ठीक है अब्डोमिनल गर्थ है जब भी in case of ascites, ascites के अंदर में यह most commonly check करनी होती है in case of ascites हम क्या करेंगे patient की abdominal गर्थ उसको क्या करते है monitor करते है regular interval के उपर हम क्या करेंगे जो भी measurement है, measuring tape है measuring tape उसको लेकर के हम patient की abdominal गर्थ को check करते है कि patient का कितना abdomen को enlarged हुआ है, क्योंकि जैसे-जैसे abdomen and abdomen enlarged होगा तो patient को क्या होगी, breathing difficulty है वो देखने को मिलेगी तो इसमें हम देखे, जब भी हम patient का abdominal गर्थ चेक करते है तो प्रहाँ से check करनी है, at the level of, at the level of umbligus at the level of umbligus, at the level of umbligus के उपर हमें क्या करना है, patient की abdominal गर्थ होगा गर्णी है, check करनी है ठीक है, यह सारे थे अपने GIT, next one, laboratory findings क्या होगी जब भी आप patient की blood serum level check करोगी, in case of hypokalemia ठीक है, hypokalemia की अंदर जब आप patient का blood level check करोगी, तो जो उसका hypokalemia है, अंदर potassium का जो level है, वो हमें क्या मिलेगा, serum level है, वो less than 3.5 से कम मिलेगा ठीक है, 3.5 से उसका level क्या हो जाएगा, कम हो जाता है, 3.5 milli equivalent per liter से उसका level हो, वो कम मिलेगा, laboratory values के अंदर next one, सबसे important जो changes आएंगे, वो आएंगे, ECG changes, most common exams, M's का सबसे favorite question यहीं से उठता है, hypokalemia के लिए, ठीक है, जब भी M's hypokalemia की बात कर रहा है, तो उस condition के अंदर आपको level हो सकता है, level पूचा है, लेकिन बहुत rare chance जाएगी level, आपको पूचा जाएगी, hypokalemia कौन से level पे हो कि इतना level होता है, नॉर्मल, most commonly, जो M's nursing officer या Norset की exam सा वहाँ पर जो कीशन उठाए जाते हैं, वो EC part से उठाए जाते हैं, nursing officer recruitment examination में कीशन EC से उठते हैं, अगर hypokalemia से related coefficient आ रहा है एक्जाम में तो, ठीक है, तो ECG changes, तो ECG changes की आप बात करो, तो ECG changes के अंदर सबसे important जीन म में क्या मिलेगी, prominent U-wave, students, इसको ज्यान रखिएगा, prominent U-wave, एक एसी condition है, जिसके अंदर क्या हो रहा है, hypokalemia है, एक एसी condition है, जिसके अंदर prominent U-wave आपको देखने को मिलेगी, मैं ECG के साथ आपको अभी समझाऊँगा की कैसे आप U-wave देख सकते हैं, nursing जी के अंदर, ठीक है T-wave का inversion होता है, prominent U-wave, यहाँ पर सीधा सवाल आ सकता है कि कौन सा electrolyte imbalance है, जिसका imbalance होने से या पर जिसके कमी होने से क्या हो सकता है, ECG के अंदर U-wave दिखाए देती है, तो potassium या hypokalemia जिसके अंदर क्या होता है, prominent U-wave दिखाए देती है, एस्टेज एक मिलेट का depression होता है, और T T-wave का क्या हो जाता है, inversion हो जाता है, important है, याद रखिएगा, note करके रखिएगा, यह बहुत ही important है, very, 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 very most, ठीक है, next time बात करते हैं, कैसे changes जाएंगे ECG के अंदर, आप देखिए, normally क्या है, हम देख रहे हैं, कि, normally हम देखेंगे, ठीक है, normally जैसे मान लीज़े ECG की बात करें, तो यह अपनी है P, यह है Q, R, S, और T, ठीक है, यहाँ पर normally T-wave उपर की तरफ होती है, लेकिन यहाँ पर हमने क्या देखा, T-wave क्या हो रही है, inversion, T-wave क्या हो गया, inversion, आप देख सकते हैं, इस diagram के अंदर, sorry, आप इस diagram के अंदर देख सकते हैं, आप इस diagram के अंदर देख पा रहे हैं, ठीक है, मैं सिरफ आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, यह P-wave है, यह Q-R-S complex है, Q-R-S, और यह आपकी T-wave है, ठीक है, तो यहाँ पर T-wave का क्या देख रहे हैं, आप inversion देख रहे हैं, यहाँ मै depression, T-wave का क्या औरा, inversion होगे, inversion of T-wave, ठीक है, और prominent U-wave, यह देखो students, यहाँ से देखो, यहाँ पर आप देख पाओगे U-wave, prominent U-wave, U-wave हो क्या और यह पर रहे हैं, ठीक है, तीर के निशान लगे हैं मैं यहाँ पर, आप देखो, identify कर सकते हैं, ठीक है, आप इसको easily identify कर सकते हैं ठीक है, तो यह ECG changes, किसकी ECG changes है, यह hypokalemia की है, hypokalemia की ECG changes है, ECG changes है, hypokalemia की ECG changes है, आप देख लीजिए, important है, यह image based question भी आ सकता है, कि यह किस condition के अंदर देखने को मिलेगा, तो देखिए student, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह वाला जो, यह वाला जो, मैंने भी बनाया है, वो आप देख तो इक लिजिए यह वाली अपनी, कौन थी है, T wave, T wave क्या होगा, inversion, next है, यह वाली अपनी U wave, यहाँ पर क्या है, U wave है, ठीक है, students, यहाँ पर क्या U wave है, और यह U wave क्या कर लि में मिलते हैं, Ipokalemia की condition के अंदर, ठीक है, I hope आप लोगों को मेरे दुआरा प्रोवाइड की यह वी लेक्चर वीडियो समझ में आ रहे होंगे, अगर किसे student को कोई डाउट है, तो प्लीज कमेंट शेक्शन में जरूर बताईए, आज की क्लास में इतना ही, I hope मेरे दुआ प्रोवाइड की यह वी लेक्चर वीडियो, आपकी नर्सिंग, आपकी से रेक्रूटमेंट एग्जामिनेशन के प्रिपेशन में आपकी हेल्प कर रहे होंगे, प्लीज, लाइक, शेर, और सब्सक्राइब, थैंक यू सो मच, नेक्स